हेलो एवरिवान वेलकम टू क्लास 24 सो गाईज जैसे कि आप सभी को मालू मैं डेली सुबह साथ बजे में टू सटेडे अपना एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है जिसके अंदर हम लोग कवर करते हैं डेली इंपॉर्टेंट करेंट अफ्यर जिसके अंदर हम लोग दै हि जो है वो बहतर जो है वो जरूर करेंगे तो इसके लिए बहुत जरूर है कि आपकी जो नॉलेज है ना वो डे बाइडे इंप्रूव है जो की होती रहनी चाहिए यह सेशन जो है आपको ना सिर्फ आपको एक्जाम में जो है नंबर स्कूर करने में हेल्प करेंगा यह जो आपना जीवन है जो कि जीने की कोशिश करोगे आप लोग लिए अच्छा करोगे और आप अपने लाइफ के अंदर कुछ वेल्यू एडाउन करके अपनी करियर के अंदर भी आगे वरने की पूरी कोशिश करोगे बिकाज मुझे मालूम है आपको मालूम है कि आपकी लाइफ का गोल क्या है आप क्या करना चाहते हैं अपनी लाइफ के साथ में कैसा जीवन है जो कि जीना चाहते हैं और foremost important आप खुश रेना जो है वो ज़रूर चीख जाएंगे चलो आगे बात करते हैं तो जैसा कि आप सु यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं एक कोशन था कि टू अफोल्ड और प्रोटेक्ट दा सोवनिटी यूनिटी और इंटेग्रिटी ऑफ दे इंडिया इंडिया इप्रोविजन मेड इंदा तो भारत की जो इंटेग्रिटी है एकता है और जो अपनी अखंटता ह इसको बनाय रखने के लिए जो प्रोविजन दिये गए हैं वो किस में दिये गए हैं प्रिम्बल में नहीं दिये गए हैं फंडमेंटल ड्यूटी में राइट्स में नहीं दिये गए हैं डिपी एसपी में नहीं दिये गए हैं आपको ये फंडमेंटल ड्यूटी के अंदर जो की mention किये गए क्योंकि कल हमने fundamental duties के बारे में detail में जो है वो आपको पढ़ा था है ना चलिए कल हमने पढ़ा था fundamental duties के बारे में इस question है fundamental duties को लेकर ही है दोनों ही question जो यहाँ पर statement है जो की पुछे गए और एक legal process है जो की available करवाया गया है fundamental duties को enforce करने के लिए तो आप सभी को मालूम होगा कि यह enforceable नहीं है है ना यह DPHP के अंदर जो आते हैं यह directions है जो हमें follow करने चाहिए और legal duties से यह correlated नहीं है यानि कि दोनों statement आपके आपे गलत है जो की हो जाएंगे next question की बात करें environment protection at 1986 को लेकर इससे government को दोस्तों power मिलती है कि वो क्या कर सकती है public participation करवा सकती है environment protection को लेकर या फिर standard जो है वो maintain कर सकती है ताकि environment pollutant है जो की कम release हो तो देखो public participation वाल तो program चलाये जाते हैं यह कोई powers नहीं होती है तो यह तो हो गया आपका गलत यह ता outreach programs होते हैं basically है ना campaigns होते ही है लेकिन standards है करने की power जो है वो जरूर है environment protection at के ताहित government of India को तो यहाँ पर आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या भी आपका सही आंसर है जो की हो जाएगा इसके अलाव अगर आपने class 24 application डाउनलोड नहीं करी है तो कर लीजेगा क्योंकि यहाँ पर आपको सभी exams के proper courses आपको मिल जाएगा आप जैसे कि अभी आपका group D का exam चल रहा है तो आप यहाँ पर buy now पर जा सकते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ है ना और लगाने के बाद में जो है आपको 25% आफ भी मिल जाएगा टेस्टरिस के उपर चलिए आज के कुरुपद दरी देखते हैं दोस्तों I never dreamed about success I worked for it तो एक बहुत अच्छी बात है जो कि यहाँ पर बोली गई है कि हमीशा लोग सपने ही द लेकिन सफने देखना का दिन की शुरुवात होती है अगर आप दिन में देख्रें हो तो जो पूसके बात का आगये पहुत जरूरी है आप लाइफ में बहुत कुछ बंना चाहते हैं चाहते हैं चुछ के सारे ambitious हो कुछ लोग नहीं भी होते हैं और उसके अंदर कुछ गलत भी नहीं है लेकिन जो भी आप अपने आपको देखना चाहते हैं उसके लिए मेहनत करना जरूर यह सीखिए अच्छी किताबे पढ़ रही है उन लोगों के साथ मैं मिलने की कोशिश करें उन लोगों के दोस्तों तो यहाँ पे अभी रिसेंटली एक चेंज है जो कि पार्लेमेंटरिन बॉड़ी में देखने को मिला है फ्रेंट पेज पर जो यह न्यूज है वो है बीजेपी को लेकर बीजेपी की जो पार्लेमेंटरिन बॉड़ी है जो सबसे बड़ी decision making authority होती है पूरी पार् का नाम है जिन लोग को include किया गया है वो सर्विननन्दा सोने वाल है और आपके यदुरप्पा जी को यहां पे include किया गया है 2014 के अंदर लाल कृष्ण आडवानी जी को भी यहां से टाटा बाय बाय कर दिया गया था समझ गये तो यह आपका दोस्तों छोटी सी news है कुछ ख अनंत कुमार थे वाइं क्या नाइडू जो है वो वीपी बन गये थे तो कुछ पोजिशन खाली होगे थी तो उनके यहां पर fulfill करी गई है यहां पर दोस्तों कल जो है काफी टुटर के ओपर जो हमगामा मचा रहा उसका कारण क्या रहा दोस्तों हना उसका कारण क्या रहा एक ट्विट रहा हर्दीप सिंग पूरी जी जो कि आपको मालू में अपने हाउसिंग मिनिस्टर है उन्होंने एक ट्विट किया और बोला कि जो रोहिंगया मुस्लिम से जो की बंगलादेश से मैनमार से आय थे इंडिया के अंदर उनको हमने दिल्ली के अंदर जो अपने जो अपने अपार्टमेंट से जो की सरकार के द्वारा बनाए गए थे उनके अंदर हमने उनको जगे है जो कि अविलेबल करवा दी है आने वाले दिनों के अंदर हम उनको छोटी जो बेसिक फैसलिटीज होती है वो सब भी अविलेबल करवा देंगे ठीके गाइस पिने की सुविधा जब तक उनको काम नहीं मिल पा रहा है वाँ पर तो यह कुछ बेसिक फैसलिटीज है जो कि मिलनी चाहिए तो वो बेसिक फैसलिटीज है हम लोग अविलेबल करवा रहे है रोहिंगया रिफुजी को इनको EWS फ्लैट से जो कि दिल्ली के अंदर है अविलेबल करवाए गये जैसे ही यह ट्विट है जो कि इनके दुवारा हर्दीफ सिंग पुरी जी के दुवारा किया गया थोड़ी देर बाद में जो अपना होम मिनिस्ट्री है ग्रह मंत्राल है उन्होंने वापस से ट्विट किया और उन्होंने बोला कि ऐसी कोई भी ज करवाए जा रहा है तो आप देख सकते ही दिल्ली के अंदर रहें गया रिफ्यूजी के कही सारे बच्चे और कही सारे लोग है जो कि मेक्शिफ टेंट में जो अभी यहां पर रह रह रहे हैं तो यह वाला काल इस्यू है तो इसके अंदर कुल्मला के हाउजिंग मिनिस्टर का है कहना था कि जो भी हमारे आप पर है जो लोग रह रहे हैं उनको अविलेबल करवाएंगे और हो मफेर्स ने उसको अभी बना किया क्योंकि इल्लीगल जो माना जाता है जो रिफ्यूजिजिजर को इनलीगल है जो कि हमारे आप पर कंसिडर किया और इसफीन तो ह्पावर स्टर के अंदर पनीर सेवाम है उनके फेवर में कुछ सुनाया है कि वोगोर्टी के आनदर सिलीगे चंजिकी नहीं कर सकते हिए। दोस्तों अर्विन केजिवाल का campaign के बारे में उसके बारे में बात करेंगे यहां पर रोहिंग्या Muslims के बारे में और refugees के बारे में थोड़ा discussion करेंगे बहुत important है क्योंकि बहुत time हो चुका है शायद सब बोल चीके होंगे रोहिंग्या refugees के बारे में पूरी दुनिया के सबसे बड़े persecution, minority persecution है जो कि माना गया है United Nations Human Rights Commission के द्वारा भी और High Commission for Refugees के द्वारा भी तो यहां पर देख सकते हैं यह दोस्तों मैंनमार है मैंनमार में actually क्या है कि एक rule है दोस्तों 19th century मैं इंगर में बनाया था मैंनमार यह बोलता है कि हमारे आपर हम लोग 8 ऐसी indigenous जो communities है उन्हीं को यह citizenship है जो कि available करवाएंगे उसके अंदर rowing gas बिल्कुल भी नहीं है हाला कि rowing gas जो एक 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 इंडो आर्डिन community है जो कि बहुत सालों से सौट देट सुट सालों से इस एरिया में मैंनमार वाले एरिया में रह रह रही है लेकिन उनको कभी भी consider है जो कि indigenous के अंदर नहीं किया गया तो अब जब इन्होंने नहीं consider किया आर्ट के अंदर तो उनको citizenship भी नहीं मिलेगी कई सारे groups का formation हो गया हना जो कि violence करने लग गए तो उसके बाद में military ने यहां पर क्या किया कि इंके persecution उसको tackle करने के लिए उन्होंने तरीका निकाला कि इनको यहां से निकाल दो तो यह सारे के सारे बाद के बंगलादेश कुछ एक कुछ एक मिजोरा मनिपूर तिरिपूरा कई एरिये के अंदर जो कि यहां पर आप देख सकते हो फिली हो गए कुल मिला के दस लाग के आसपास यह टोटल है जो की ऐसे लोग है जो की माने जाते हैं दस लाग के दस लाग कुछ लोग जो है वह बाउंटर के दौरा थाइलेंड, कमबोडिया, मलेशिया जहां जहां पर जो जगे मिली वहां पर यह लोग निकल गए युनाइटे निशन के दौरा मोस्ट पर्सीक्यूटेड मैनरिटी है जो की इनको बताया जाता है दोजार सत्रा के अंदर यह जो है मिलिटरी थी उनके अटैक के बाद में लोग फ्ली होना अपने घर चोड़के जाना इन्होंने दोजा सत्रा में स्टार्ट किया था है ना बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन और वाइलेंस है जो की मैनमार में देखने को मिल रहा था ओके और यहां पर एक्शनी में बुद्देश मिजॉरिटी कंट्री है और इसके वज़े से क्या हुआ कि सारे लोग बांगलादेश जो जो आसपास जगे मिली उन सब के अंदर जोकी जाना चालू कर दिया कुलमला के एक मिलियन लोग थे जिन्नोंने मैनमार चोड़ा 12-16-17 के बाद में नियर भाइट 6 लाग चले गए आपके बांगलादेश है ना उसके अलाबा आसपास के एक एक लाग पचास पचास जजार बाग की कंट्रिस के अंदर जोकी चले गए युवन के दुआरा मैंने आपको बताए दिया क्या स्टेक्मेंट है जोकी दिया गया एक्चुली के अंदर ये चीच और थोड़ी बहतर तरीके से टैकल की जा सकती नहीं मैंनमार के दुबारा लेकिन वहाँ पें सुयू की जिसको पुरी दुनिया में काफी अप्रेशेट किया गया था उनके इंडेमोक्रेसी को लेकर डेमोक्रेसी को लेकर उन्होंने जो है जो जैसा करता है वह वैसे भड़ता है तो इसका एक एक जो कि मिला जब यहां में सुयूकी के साथ में वही हुआ, military को जादा power मिली वहां की और वो power मिलते मिलते वहां पर सक्ता पर काभिज हो गयर उसको पकड़ के jail में डाल दिया और अब वो jail के अंदर है और अब वो भी जो है सोचरी कि अगर मैं भी चले जाते तो शाद जादा बहतर होता, कम से कम jail म है वो deny की जाती है according to the 1982 man bar nationality law, जैसे कि मैंने आपको बताए कि यहां पे एक law है जो की बनावा है, जिसके तहित यह क्या कर सकते हैं, यहां पे 8 century की टाइम से मतलब इन्होंने 8 ऐसी national indigenous races है जो की recognize कर रखी है, तो उसके अंदर इनको include नहीं कर रखा और यह बहुत ही पुरान होता है, किसी भी देश में minorities के साथ में गलत होता है, तो बाकी international community को force करना चाहिए उस country को ताकि वो वहां के लोग हमेशा महीं पर ही रहे और survive कर सके, वरना क्या होता है कि वो आसपास के country में जाता है और फिर बाकी countries के लिए बहुत बड़ी problem है जो की create करते हैं, जैसे कि अ अब हमारे आपे रहे जब flee हुए, है न में मार्स है, तो आसपास के country के लिए problem great होगे, हमारे लिए हम illegal क्यों मानते हैं, हम क्यों कोशिश करते हैं कि ये अमारे border के अंदर नहीं आए, क्योंकि हमेशा बहुत तरही problems है जो कि एक country में होती है, जब बाकी country के लोग उसके अं इन लोगों का intrusion हो, या फिर इंडिया के अंदर, बंगलादेश, महनमार, यहां से हो, अब क्या होता है, सबसे बड़ी problem होती है, national security को threat होना, कौन आ रहा है, क्या अपने साथ में लेकिया आ रहा है, कौन सी information release करेगा, कुछ पता नहीं चलता, है ना, ठीक है, उसके अलाव जो है, वो काफी बढ़ गयते, क्योंकि अफरीका वाले हो, तो कभी देखा ही ने इस तरगी का modern culture, जन्मानी के आने के बाद उनका दिवा खड़ा होगे कि दुनिया ऐसी भी है, क्या, वहाँ पर लड़किया जो है, लड़की-लड़की को किस कर रही है, लड़का-लड़की क्या है यहाँ पर, उसके बाद में इनको जो है, वो publicly हम लोग open करेंगे, तो जर्मनी उसके वज़े से काफी criticism भी हुआ था, लेकिन humanity के तौर पर देखा जाया, तो अच्छी बात है, फिर उन्होंने colonies उनके लिए अलग बनाई, वहाँ पर train किया, पूरा उनको समझाया, उ जब दूसरों के घर में कुछ इस प्रकार की problem होती है, तो आपको बोलना चाहिए, समझ गए, क्योंकि वो चीज आपके वहाँ पे भी हो जाती है, फिर, तो बंगलादेश जब war हुई थी इंडो, तो इंडिना गांदी ने क्यो अटैक करवाय था, उसको क्यो इंडपेंड इफेक्टिव है जो की हो रहा था, एकनोमिक के अकॉर्डिंग डिपेंडेंट की इतने सारे लोगों को हम लोग वहाँ पे राशन पानी दे, तो वो war करवाना ज्यादा बहतर ऑप्शन था, इसलिए हमने उनको आजाद करवाय था कि लोग यहाँ पर नहीं आ पाए, ओके हमने दोस्तों एक refugee framework है, वो हमने sign तो नहीं कर रहा, लेकिन उसके बाद में भी दुनिया के one of the largest recipient है, जो कि हम लोग refugee के माने जाता है, जना तो यह जरूरी है कि एक legal framework है जो की बने, जिसको सारे country sign करें और फिर properly वो monitor करें, बांगलादेश ने इसका एक तरीका निकाल लिय किया था, बांगलादेश ने क्या किया कि जो भी refugees आया थे उनके लिए एक island दे दिया, चार पिया करके एक island था, वो available करवा दिया, यहाँ पर देख सकते हो, यह दिख रहा है आपको center में, यह दिख रहा है आपको, तो यह island अभी 20 साल पहले ही बना था, और यहाँ पर रहि जेंड डॉल के आपस बंगलादेश नेवी ने लगाए, इसको प्रॉपरली बनाया, पारिश वारिश की प्रॉब्लम नहीं होगी, इस तरीके से, और इसको settle करके, यहाँ पे लोगों को settle down कर दिया, कुछ इस तरीके से आपे नोने तरीका निकाला, ठीक है आगे बात करते है, तो गदिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर है, केधरिविन केजिवाल जी, 12-24 के लोगसुबा एलेक्शन को मंदे रज़र, उन्होंने कैम्पेन लांच किया है, मेक इंडिया नमबर वन कैम्पेन, ठीक है, इसके अंदर पांच टार्गेट करी गई है, पांच जो को सबसे प नमबर तीन, यहाँ पर जो हम डिस्कुस करेंगे, वो North East Frontier Railways के बारे में बात करेंगे, important है, चलो, हाँ, बिलकुल ये बात भी सही है, चंदन ने सही बोला कि ये जो आइलेंड है ना, इसके अंदर जून से लेकर सेप्टमबर तक बहुत heavy rainfall होती है, और ये आइलेंड के पर पानी काफी आ जाता है, हाला कि नेवी ने इंबैक्टमेंट तो किया वा है उसको रोकने के लिए, लेकिन फिर भी मतलब उस आलेंड की बेहालत जो है, वो कुछ खास नहीं है, ठीके, चलिए, ओल्राइड, कार्तिक बोल रहे है कि सर, बैंक एक्जाम में करेंट अफेर पूरा अटैम कर पाया, थैंक यू, ओके, कम्प्लेटली माइ प्लेजर कारते हैं, बहुत अच्छी बात है, आप लोग अटैम करके आ रहे हो, है ना, चलिए, ठीक है, आगे बड़े, तो यहाँ पर इस वाले न्यूस के बारे हम बात करेंगे, तो यहाँ पर एक्चुली क क्या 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 कि कामक्या टैमपल आने के लिए, आपको मालू में लाखों लोग है, जो कि कामक्या टैमपल गुमने आते हैं, बहुत ज़्यादा है, कामक्या टैमपल को लेकर पूरे देश में लोगो की, तो बहुत लोग आते हैं, तो उनके लिए एक रोप टेमपल पडीच में तो एक आपको रेलवे के अग्जाम दे रहें तो उस वाला एक्जाम चोपा जेसे कीज wreckage आने वाला है वहां पर सवाल है जो कि आपके बन सकता है चोटा सा है चलिये 1800 मिटर के अब सपास का Nicie के करें 2020 के लेके फैंडर Jeffrey यह आप देख सकते हैं बहुत यह बूती इंप्रफींग तैंपल और गुवाटी यह जब बहुंदी नॉट इस गुमने जाते हैं सब से बले ले इसी तेंपल ठीडियु जो की जाते हैं जो की मानजाता है निलांचल 23 इसको बना रखाएं यह तैंपल और गुवाटी के जो 10 महा विध्याज है उनमें से एक को यह जो है डेडिकेट है चलिए और अबुबाची फेस्टिवल बहुत ही फेमस फेस्टिवल है वो भी हर साल यहां पर मनाया जाता है चलिए यहां पर एक यह कौन है चलो चलिए ठीक है आगे बात करते हैं पर पांच की यहां पर लोग बात करेंगे दोस्तों जो की एक तो देखिए गोदावरी जो है वो ओर फ्लो हो गई है तिलंगाना के अंदर ना वह यह आप पर फोटर यह जी आई टैक की बात कर रही गई है जो हैंडिक्राफ्स आपको ठीक है तो इनको जी आई टैक है जो की देने के लिए अप्लिकेशन करवाई गई है हमारे लिए इंपोरेंट है यहां पर किरिला को लेकर किरिला ने दोस्तों किरिला पहला राज जैसा बन चुका है इंडिया के अंदर जो खुद की कैप सर्विस है जिसने लांच करी है त लिचल ने तेक्सिज है जोंकि स्टेट गांपन और बीड़ीविस्पिस स्टेट गोर्मेंट के दुवारा ओड़न है नॉर्मरली कोई भी स्टेट गोर्मेंट ह्गोर्मेंट कोई न Ну can कंपनी ओन कर रही है सर्विसेस की अफिर को सेंटल गवर्मेंट तो उससे बैस तो कुछ होई नहीं सकता उसके कोई होड़ी नहीं होती है क्योंकि कभी भी गवर्मेंट का मोटिव जो है वो लार्ज प्रॉफिट कमाना नहीं होता है वेलफर ऑफ़ पीपल है जो कि हमिशा ग यहां पर इन्होंने जो सर्विस चार्ज रखा है वो 8% नार्मली 20-30% जो कि हम रुटा है और एक पैनिक बटन भी दिया हुआ है वोंड सेफटी के लिए बच्चों के लिए जी सेन्य सिटिजन के लिए हर एक ड्राइवर को पहले सर्टिफिकेशन मिलेगा उसके बाद में वो ड्राइव कर सकता है मेर भाय साड़े 500 वेकल है जो कि अभी इनों ने लगाएं जिसमें से आटो रिक्षास भी है 200 डाइस तो के आसपास कार भी है सबसे बहुत अच्छा आर्टिकल है जो कि देंदू के इंदर आया है जो कि यह आर्टिक वार्मिंग को लेकर इसके बारे सबस आट बात करेंगे क्या आपने सोचा है आज की टायым पर बारिश हमारे आरे आपे बहुत बहुत य अनीवन तरीके से वने लगी है आपने देखा होगा कि जो बारिश का मौसम है उस टाइम पर तो आज कल बारिश कम होती है और उसके बाद में जादा होती है कभी बारिश होती है तो दो दिन तक बहुत ही लगातार होती है नहीं होती है तो फिर चार दिन पास दिन तक बारिश नहीं होती है अधर्वाइस जब हम छ था कि बारिश तो होई रही होगी रिने सीजन है वही है ना कपड़े लोगों को सूखते ने तो आंटी लोग उसने परिशान रहा करते थे हमेशा के मेशा लेकिन अभी पैटर्न बहुत चेंज होगा है अभी जुलाय अगस्त का जो रेंफॉल टाइम होता है उसमें बारिश खाःतर बीचार मेंशन हरें चेंज हो रहा है उसे पाँट गुदा से साथ ज्युना ज्यादा जए टैंपरिश चेंज फिर टैंपरिचर राइस आपको आर्टिक का गया गया है जो ग्रीन लेंस ही आइं शील्ट है वो बहूत वे से क्लाड़ी आनलिट क्यों और लुद ईससे किया और इसादा मॉम्न सूर जो पवह मांसूर उंन्हट चपा है मंठीटिवल आांके ऑनर हो की हो रहा है जो रेश्या के नौर्थ में जो बेरंट सी है नौर्वे का जो एरिया है आर्टिक का वहां पर बहुत ही अलामिंग नेट है इन फैट कही जगे पर तो साथ गुना जादा है जो की ग्लोबल आवरेस से बताया गया है और भी 2021 के अंदर 2022 के अंदर अब आप यहां पर देख सकते इसको बोलते है आर्टिक अंप्लिफिकेशन आप से पेपर में कई बार पूछे कि होता क्या है आर्टिक अंप्लिफिकेशन का मतलब यही होता है कि जब बाकी प्लानेट के ओपर जिस रेट से हीट बढ़ रही है उससे कई जादा गुना जब आर्टिक रीजन के अंदर हीट बढ़े वहां के ग्रीन लेंड के जो बड़े-बड़े ग्लेशर बहुत तेज मेल्ट हो जाए तो उसको आर्टिक अंप्लिफिकेशन है जो की कहता है समझगे मेरे बात चलिए तो आप देख सकते हो कि हीमन अक्टिविटीज की वज़े से प्री इंडस्ट्रिल टाइम जो 19 सेंचुरी थी उससे अगर हम लोग 20 सेंचुरी को कंपेर करें तो 1.1 डिग्री सेल्सेज जो टैंप्रेचर है वो हमारे प्लानेट का बढ़ गया है ओके इसके अंदर मेजर चेंज आपके सर्फिस की एर टैंप्रेचर का रेडिएशन की बैसका यह भी देखने को मिलता है उसके वाज जासे आपके नॉठ पोल और साथ पॉल को काफे नुकसान है जो की हो रहा है इसको पोलर एंप्लिफिकेशन भी कहते हैं और अगर आर्ट इक में तो उसको आर्टिक हो एंदर हो रहा है अगर वहां पे ग्लेश्यर में अगर पिगले गया ज्यादा तेज तो obviously sea level बढ़ेगा चोटे-चोटे countries के problem हो जाएगी हमारे भी coastal areas में problem हो सकती है global warming के वज़े से बहुत सारे नुकसान है जोकी होता है ठीक है जो primary causes बतायागा है global warming के उसके अंदर आपके lapse rate जो feedback है water vapor का ocean के heat का यह सब भी जो है बताया गया है ठी radiation के वज़े से हना जो एक studies के अंदर दोस्तो recently बताया गया था कि Greenland की जो ice sheet है जो कि second largest amount of ice है जो की hold करती है after the Antarctica तो वो बहुत ही fast speed से जो है वो क्या हो रही है melt हो रही है 2019 के अंदर single biggest cause जो rise in the sea level जो बताया गया था 1.5 meter का वो इसी का कारण है जो कि बताया गया था ओके और अगर यह इसी तरीके से जाता रहा तो साथ मीटर तक राइस जो है पानी के अंदर देखने को मिलेगा जिससे कई सरे island countries और हमारे country के coast area पर भी problem में जो की आ सकती है ओके चलिए तो यहां पर अगर इस तरीके का कोई भी problem आती है Arctic Ocean की warming होती है तो और भी बहुत सार प्रॉब्लम्स होती है जैसे कि acidification water का होगा, salinity level जो है वो change होगा, biodiversity change हो जाएगी, marine species जो है उनकी लाइस को issues आ जाएंगे, समझ गए, इसके लावा rainfall के जो incident है वो बहुत जादा change होगे, कहां पर कितनी rainfall होगी, lichens होगे, कितना effect होगा, effect होगा rainfall को पर, यह सारे काफी changes है जो कि देखने को मिलेंगे, और जब आपके fishing की भी problem हो जाती है, तो आपके starvation जो बुक बरी है, वो भी कही सारे countries में बढ़ जाएगी, क्योंकि वो fishing नहीं कर पाएंगे, कही सारे Arctic animals जो है, उनकी death हो जाएगी, तो यह जो permafrost है, permafrost का मतलब होता है, जो बहुत थिक layer हो जो कि अब भी क्या होता है, जो पूरी की पूरी ice की जो sheet है, यह बहुत सारे bacteria को अपने अंदर दबा के रखी हुई है, जब यह पिग लेंगे, तो कई सारे bacteria और viruses वापस से जो है, वो revive हो जाएगे, अब हमारे environment के उपर क्या इसका impact होगा, वो भी हापे sentence ने study कर रही है, क food के उपर scale city देखने को मिल रही है, food security भी बहुत important parameter है, क्योंकि rainfall होगी, तभी food security मिलेगी, rainfall का pattern change होता जा रहा है, जहाँ पर नहीं होनी थी, वहाँ पर हो रही है, जहाँ होनी थी है, वहाँ पर होनी रही है, तो यह possible relation जो है, वो पता किया गया, कि यह जो Arctic Sea का जो level है, और हमारे हाँ पर जो यह late season है, इंडियन मांसुन का, दोनों की बीच में relation है, जो कि पता गया गया, 2021 के अंदर report भी publish करे गई, जिसके अंदर यही बोला गया, कि जो यह ice, जो reduce हो रही है, बैरेट के रहा सी, यानि कि जो Arctic वाले area के अंदर, इसके वाज़े से हमारे हाँ एक्स offshore और extreme rainfall event है, जो कि देखने को मिल रहे है, तो हमने दोस्तों एक IND-ARC करके, यह हमने एक underwater observatory भी सेवल बड में establish करे थी, 2014 के अंदर, यह जो हमने observatory बनाए थी, वो इसलिए बनाए थी, यह check करने के लिए बनाए थी, कि अगर Arctic में कोई भी change होता है, तो उससे हमारे हाँ पर के ऊपर वाला है, यहाँ पर देखे, काफी जाधा temperature change है, और 2021 आर्टिक के अंदर 7th सबसे गर्म एर है, जो कि आज सक्का रहा है, और temperature change देख सकते हो, यह तो नीचे वाला तो global है, यह तो global वाला तो कितना change हो रहा है, लेकिन Arctic के अंदर, अगर आप देखोगे तो यह सालों के अंदर ही देखने को मिला है, चलो, आगे बात करते हैं, पेज नंबर 12, climate, environment, related, econ, news है, दोस्तों, जो कि है आपके, दिल्ली को लेकर, दिल्ली में particular matter 2.5 जो है, वो दुनिया में worst है, जो कि बताया गया है, उसकी भी एक report है, इसके अलवा सेंटर ने दोस्तों, प्र करने वाला है, कुछ दिनों के अंदर, और बारिस के बाद में, और बहुत ही अच्छी, amazing offering, बहुत ही सस्ते में, जो है, आपको देने वाला है, ठीक है, इंडियन टूरिस्त के लिए, जैसे कि अगर आप देखोगे, कि इंडियन टूरिस्त मैक्सिमम टूरिस्त है, जो कि आ दोस्तों हमारे याँ से 75,000, 2022 में अभी तक 75,000 लोगें, जो कि श्रिलंका गूबने के लिए जा चुके है, तो यहां पर कई सारी new offerings है, जो कि यह लोग देंगे, बहुत ही सस्ते में करवाएंगे, आपको रहना, खाना, ठीक है, जो भी आपका है, क्योंकि इनको बढ़ाव जो कि एर कोलिटिका किया गया, इंडियन सिटीज के ऊपर, इंक्लूडिंग इंडियन सिटीज, जहां पर पर्टिकुलेट मैटर 2.5 के बारे हम बात करी गई है, एक्चली में क्या हुआ कि इस रिपोर्ट के अंदर जो पूरी ग्लोबली जो यह रिपोर्ट पब्लिश करी गई है, इसके अंदर यह बताया गया, कॉंसे सिटी के अंदर पर्टिकुलेट मैटर 2.5 कितना है, हना आप सभी को मालू में कि छोटे से पार्टिकल होते हैं, 2.5 मैक्रोग्राम के, हना एक छोटे से एर के एरिया में, वो बताया जाते हैं, हना पर सेंटिमीटर क्यूब य गूते हैं, लंक्स में जाते हैं और हमारे लिए प्रॉब्लम क्रेट करते हैं, टो यह एर जो है वो क्लीन होनी चाहिए, यह चोटे-चोडे से जो matter हमारे एर में गूबते है ना यह हमारे ौक्सजण के सात बार्ब्लम क्रेट करते हैं, तो यहाँ पे एक AIR QUALITY & HEALTH in Cities यह को अजो कीमन है लेकिन पर डीली और कोरया मर नमबर नूब टू कें का पर अब्सक्राइब को उसे जब मिलेंगे इस प्रकार से चलिए टो यह बताएब और कोई भी 2 यह उन्हाविथ कैं कोमा है जे पकल यह उतन सब्सक्रास नहीं रहे शेыт है ज्टी के यह टाम है शंगाई ने टॉप किया है दोस्तों एनुवल एक्सपोजर यहां पर जो एनुटू का है वो 41 मैक्रोग्रम पर मीटर क्यूब है ठीक है दिल्ली कोलकता मुम्माई का एवरेज एनुटू लेवल जो है वो 20-30 के बीच में बताया गया है एनुटू कहां सा आता है एनुटू तो आपको नॉर्मल ही देखने को मिलता है बर्निंग ओफ फ्यूल से अगर आप पावर प्लांट का इंडूस्ट्रियल फैसिलिटीज कुकिंग हीटिंग इससे आपको एनुटू जो है वो एर के अंदर जाता है ठीक है गाइस हमारे यहां पर जो ट्राफिक जायम की पर्सेंट सिटीज दुनिया की यह मानलों की 85-86 पर्सेंट जो सिटीज थी ना उन्होंने डब्लू एचो का जो पेरामीटर था वह एक्जीट कर रहा था डब्लू एचो का पेरामीटर बहुत ही कम है यार वतलब आप देखोगे तो स्रिफ 10 मैक्रोग्राम पर मीटर क्यों अब 10 मैक्रोग्राम हो यह नहीं सकता बड़ी बड़ी अच्छे जीटीज भी इसके बाहर चले जाती है वह ने पता नहीं क्या सोचके यह पेरामीटर तो लो है जो की रखा गया है एनुटू के लिए तो 10 है और ठीक है बाकी मेरे क्याल से जो उसके लिए जो उन्होंने 25 क अब बताया है इसके लावा हमारे आइटी कानपूर और और बी कई चारी और इसके उपर काम कर रही है ठीक है ओके चलो नेक्स बात करते है रिकॉर्ट प्रोडेक्शन ऑफ राइस तो अभी आपे अग्रिकल्चर मिनिस्टर जो है उन्होंने इंफर्मेशन ने जो की दिये जादा टोटल है जो कि हमने प्रोडेक्शन किया है किस बाइस के अंदर और जो की नियरवाइब पांच मिलियन टर्म पिछली बाट से जादा है जो की बताया गया है इसके अंदर सारे चीज़े हैं मतलब मेज ग्रैम पलसे शुगर के इन सब के काफी अच्छी प्रोडेक् सकते हैं एक new military exercise उसके बारे में बात करेंगे ठीक है यहां पर बहुत ही अजीब गरीब न्यूज है साओधी वुमेन को 34 साल की सजा है जो की जेल के अंदर हुई है 34 साल की सजा जेल के अंदर है महिला को और पता है क्यों हूई है कारन क्या है क्योंकि ट्वीटर के उपर उ ऐसी चीजों को वो टॉल्रेट कर ले अलागि करना सीखना चाहिए उसको क्योंकि दुनिया में बहुत ही जरूरी है यार मतलब कोई अपनी बात रख रहा है राइट्स की तो इसको रखने ने दे रहा है 24 साल की कोई 2-3 मेने की सजा निए 34 साल की सजा है बहुत ही अजीब बात है ओके चलिए तो जेल सेंटेंज और ट्रावल बैंड दोनों है जो की 34 साल के लिए लगा दिया गया एक मेला को अभी तो हमारे आपे गुजरात में आपको मालूम ही होगा लाइफ इंप्रिजमेंट की सजा मिले थी 14 लोगों के मडर और ग्यांग रेप करने के वज़े से कुछ लोगों को तो लाइफ इंप्रिजमेंट का मतलब होता है कि आज जीवन कारावास है जब तक रहोगे जब तक जिल में रहोगे तो उनको कमिटी बनी कमिशन बना उसक के जान से उनको मार रहे हो तो उनको 14 साल में रिलीस कर दिया बाहर आके जो है फिर बढ़िया तिलक विलक हो रहा है बढ़िया डोल कारें बज़रें को वर्ल्ड कब लिए क्या आए वो लोग पता नहीं क्या ओके यह सजा महां पर हो निचे थी और इसको महिला को विचारि आघे बात करते हैं यहाँ पर व्रादीमीर पुतीन को लेकर तो यहाँ पर चैनीज सर्विस मेंन से ओथ मिलाते हो है जो कि वॉस्टॉक के अंदर 2018 के अंदर जो कि यह करवाए गए तब की फोटो है अब भी रिसेंटली क्या है कि इंडिया हो चैना के जो टूपस है जो हम नाम होता है वॉस्तोग एस्ट एक्ससाइज 2022 ठीक है यह 30 अगस्ट से लेकर 5 या 13 सप्टमबर तक है जो कि चलने वाली है और यहां पर कई सारे पार्टिस कंट्रीज जो कि और भी पार्टिसिपेट करेंगे मतलब ऐसा नहीं है इंडिया और रश्या और साथ में चाइना ही पार्टिसिपेट करने वाले और भी जो आसपास की कंट्रीज है वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट है जो कि आने वल दिनों में करेगी ठीक है वह यहां पर इंफ्रमेशन जो कि दी गई है बस आपको ध्यान रखिए है वास्तों इसका नाम है और इसको रश्या में बात करें तो UK के अंदर इंफ्लेक्शन दोस्तों पिछले 20 सालों का मैक्सिमम में जो कि हो गया है इसके अलावा असी से थोड़ा डॉलर जो है थोड़ा नीचे आगया हमारा रूपी अच्छी बात है इसके अलावा हमारे लिए जो आपर इंपोरेंट है दोस्तों हम लोग बात करेंगे चोटी जी निउस थी कहां चले गई बाट देख लेते हैं कौन सी थी हाँ बलकुल यहां पर एक छोट इसी निउस यह वाली इसके बारे में बात करेंगे एक्चुली में यह जो निउस है आपके इंटरनेट स्पीड को लेकर तो पुरी दुनिया में दोस्तो जो है अमारी पहले 13 MPPS थी और अभी 14 MPPS के आसपास जो की आ गई है उकला करके आप देखा होगा अगर आपको मुबाल इंटरनेट स्पीड चेक कर निये तो आप उकला पर जाके कर सकते हैं गूगल बी करके कर सकते हैं गूगल भी आपको इंटरनेट स्पीड है जो की बता है इक सोंड़ चोंड़े सोला कंट्रीज जो की इंटरनेट इस्पीड के अंदर हम से आगे है लेकिन अगर मैं बात करूं दोस्तों कि आपके प्राइस की तो प्राइस में डुनिया में टॉप 5 पांस गंट्री में हम लोग जो की सबसे कम प्राइस के अंदर आपको 4G तो एक रुपय या दो रुपय मतलब होता होगा कि अगर बाहर के देखोंगे तो आपको यह कि मिलेगा पांचो सासो रुपय में पर एक दो जीपी के आसपास तो बहुत ही महंगा होता है ठीक है लेकिन यह अपना जो स्पीड के अंदर जो है अभी 117 नंबर के ओपर है जो क इसकी UAE, UAE के अंदर maximum speed है जो की देखने को मिली है इसके अलावाद चिली जो है दोस्तो वो developing countries के अंदर first spot के ओपर है हना मूटान और मौरिताना के अंदर भी दोस्तो काफी जबरदर speed है जो की developing countries के अंदर बताए गई है यह countries भी काफी speed के अंदर आगे है चलिए आगे ब 2G आया, 2001 में 3G, 2010 में 4G, 2020 के अंदर 5G जो है वो हमारे country और पुरी दुनिया में launch हो चुका है maximum net speed के अगर बारे में बात करें तो यहाँ पैदर आप देखोगे तो 14 kbps, 300, 100 mbps और अभी 1 gbps है जो की 5G में आपको देखने को मिलेगा downloading speed देखिए अगर आपको 5GB मूवी डाउलोड करने थी जो 1991 में पैदा हो थे तो पूरा महिना लगता था आपको डाउलोड करने में, 2001 में एक दिन में करते थे, 2010 में 7 मिनिट और आप 40 second के अंदर 5G आने के बाद में जो आप 5GB की जो मूवी है वो डाउलोड कर सकते हो, हमा यह जा चुका है, चायना की बात करें तो 42 GHz तो हम लोग बहुत ही low frequency band है जो की काम में लेते हैं और ठीक है, major countries के अंदर यह हम भी country है, जो की सबसे least number of band है जो की use कर रहे है, चलिए आगे बात करते हैं, Indian Express को लेकर, Indian Express पे ऐसा कुछ भी खास important है, जो की नहीं था, सारी same news ह यहाँ पर next है, इटली का लेक गारदा, देखो यह की लेक है दोस्तों इटली के अंदर, देखो अगर आप देखोगे न, European countries में जहाँ जहाँ पर भी आसपास में कोई लेक है, या फिर आपका कोई touch होता है, Mediterranean Sea से, या कोई भी area तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा टूरिज की भी होती है, लेकिन just because of the climatic condition, यहाँ पर drought है जो की देखने को मिला और उसके होज़े से, लेक गारदा जो हो देदेरे शिंक होती जा रही है, श्रिंक होने के वाज़े से, लोकेशन यह वाली है, इसकी है, दिखी है आपको, यह लोकेशन है, इटली के अंदर, यह आपका के लिए मेंति की अपको, यह लोकेशन यह को मिलते हैं, इस वाली यह लेक के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हो, northern itlia के अंदर बहुत कम rainfall है, जो की देखने को मिली, पिसले कुछ तुछ टायम के अंदर, और in fact, snowfall भी हाँ पर देखने को नहीं मिली, उसके वाज़ से लेकर काफी चीजों के अंदर प्रॉब्लम है जो की देखने को गिल रही है ड्रॉट का मतलब एक्चुली होता ही है कि जितनी रेंफॉल आपको चाहिए होती है समझ रहो जब उससे कम रेंफॉल एक ओवर दा पीरेट के अंदर आपको देखने को मिले तो हम लोग होता है जो कि आपके टायम प्रेट करता है यह एक फ्लाइंद फैन के दिक करता है चाहिए तो अपने अपने अब हमारे आहपर भी अकर कहीं पर भी पानी की अगर सुविदा जाधा है तो आपे water management का बहुत important role होता है आपने पानी foundation के बारे में पढ़ीगा मारास्टा के अंदर एक organization चलती है आमिर खान चलाते है उसको पानी foundation तो उन्होंने water management के लिए हर गाओं के अंदर जो है न वो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि government of India ने अभी recently एक और notification जारी किया गया है जिसके अदर एक और elephant reserve है जो कि अगस्ता मलाई के अंदर तमिलाडू में launch किया गया है पेरियार wildlife century जो किरिला है वहाँ पार इस program में इसका announcement किया गया यह हमारे देश के दोस्तो 32 वा elephant reserve है इससे पहले 2018 में notify किया गया था सिंग्फन करके नागलेंड में वहाँ पर notify किया गया था और तमिलाडू की बात करें तो अगस्ता मलाई तमिलाडू का पांच वा elephant reserve है दोस्तो जो कि यहाँ पर देखने को मिला biosphere reserve भी actually के अंदर यह हमारे country के अंदर आपको elephant आपको almost almost पूरे देश में सब्जेकर पर देखने को मिलेंगे IUCN के red list में endangered category में साइट में appendix 1 में Wildlife Protection Act में भी schedule 1 के अंदर हमारे Indian elephant देखने को मिलते हैं है ना इसके अलावा हमारे हाँ पर जो elephant से total number of elephant 27,000 के आसपा से जो कि पूरे देश में 2017 के अंदर census हुआ था वहाँ पर देखने को मिला था Tigers आपको मध्यपरदेश में maximum देखने को मिलेंगे लेकिन जब बात आती है elephants की तो elephants आपको maximum ठीक है maximum आपको कहां पर आपको करनाटका में दोस्तों देखने को मिलेंगे कुछ साल पहले एक टाइगर भी सब्सक्राइब करनाटका में थे लेकिन मध्यपरदेश ने लास census के अंदर जो है काफी अच्छा काम किया और वह आगे निकल गए उसके बाद में आसाम उसके बाद में किरला आसाम के अंदर एक बहुत ही beautiful अगर आप वहां जाओगे ना क्या नाम है अपना काजिरंगा नेशनल पार तो काजिरंगा नेशनल पार के अंदर elephant safari होती है तो वह बहुत ही अच्छा experience अगर आपने कभी नहीं किया अगर आप जा रहे हो तो करके आना और बहुत अच्छे beautiful elephants आपको देखने को मिलेंगे और अच्छी बात है कि उनके ओपर कोई workload नहीं होता बहुत ही limited यह बहुत जरूरी है कि अगर आपके पर भी tourism में काम में ले रहे हो किसी भी elephant को है किसी भी animal को तो बहुत जरूरी है कि उसके health का बहुत ध्यान रखा जाए उसके livelihood का बहुत ध elephant है आप में तोड़ते वे निकलते हैं सरफ पेड़ वेड़ जो होते हैं आपके जो जाड़िया वाड़िया होती हो उनके से निकलता हो बीच में से हटाते हुए तो you can see कि कि किस तरीके से elephant अपने खुद का रास्ता बनाते हैं जंगल के अंदर है पेड़ों को जाड़ियो है कोशिस करना चाहिए कि man on animal conflict है जो कि बिलकुल भी ना हो और welfare जो है captive elephant जो है उनका करना बहुत ही ज़रूरी है आगे बात करते हैं इंडिया गैबॉन के relation को लेकर गैबॉन दोस्तों एक बहुत ही छोटा सा अफ्रिकन कंट्री है रिसेटली इनके एक डेलिकेशन इंडिय कंट्री में गए थे हैना यहां पर आप देख सकतो है हमारा प्यारा भारत है और यह रहा आप दोस्तों गैबॉन जो कि एक अफ्रीका कंट्री आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो एक डेलिकेशन गैबॉन का इंडिया विजिट हुआ दोनों ने इंडिया ने दोस्तों क कि यहां पर करनसी चलती है और आप क्यापिटल का नाम कुछ अजीब सा था नाम मेरे को याद निया रहा है कैपिटल का कोई वाइल वाइल करके कुछ था कुछ ऐसा नाम था इसकी कैपिटल का ठीक है चलो देख लेना गूगल पर बता देना यह बार कॉमेंट करके तो इस हम लोग उनको हेल्प कर सके हैं दोनों देशों के बीच में दोस्तों जो रिलेक्शन हो बहुत ही पुरान है प्री इंडेपेंडेंडेंस टाइम से देखने को मिलते हैं और में 2022 में वीपी हमारे गाई तो फर्स्ट हाई लेवल का विजट है जो कि इंडिया ने गया गया दोनों ही दोस्तों कुंट्रि भी नॉन पर्मनेंट मेंबर हैं अब डेशों के बात करें तो बाइलेक्टरिल ट्रेट दोनों देशों के बीच में एक बिलियन डॉनर का आसपास है जो की देखने को मिला हैं गया गयमार्व के एक्सपोर्ट के अंदर इंडिया जो है वह से ग्याबॉन ने दोस्तों इंडिया को सपोर्ट भी किया है कही सार इंटरेशनल प्लैटफॉर्म्स के ओपर जैसे कि इनटरेशन सेक्योर्टी काउंशल के पर्मरेंट मेंबर्शिप में चेंज करने को लेकर हमने भी आप इनको एक जुल्विनी कंसेंसेज है और एक सेट डिक है इत्टरेशन है इसके अनदर अफिकल ऊण मनाने के कि बाद करें गजे थी वसके अंदर भी हमने इनको सपोर्ट किया है ठीक है इसके अलवा इंतरनाश्नल सोलर चाहिंस की बात करें इसने एक्टिफाई किया एजुकेशन के अंदर भी हम लोग आपस में ट्रेणिंग प्रोग्राम चुला रहे हैं एनर्जी के अंदर हम लोग इंडिया इंपोर्ट करवाता है नियर्बाइश साथ सो मिलियन डॉलर के दोस्तों क्रूड ओल साथ सो मिलियन डॉलर बहुत अच्छा कासा माउंट है इतना क्रूड ओल है जो कि हम लोग इंपोर्ट करवाते हैं उनसे हमारे कही सारे इंडियन कम्यूनिटी के लोग के जो की एक्सपोर्ट में टिंबर में मैं इंट्रास्ट्टर काम में आप इंगेज है और हमारे ऑईल के अंदर भी जो है याँ पर काफी काम है जो कि हम लोग दोनों देश आपस में करते हैं आगे बात करते हैं नेक्स्ट है जो कि आप देख सकते हो करेंट अफेर शॉट्स को लेकर जो की राजना सेंच जी ने दोस्तों स्टैच्च्य आप मारवारी वारियर वीर दुर्गादास राठोट जी का दोस्तों के 385 अब बर्थ अनवेसरी के ओपर जो है वो इनागरेट किया काहां पर जोदपूर के अंदर ठीक है वीर दुर्गादास राठोट जी जो है उनका एक स्टैच्च्य जो कि आप एंविल किया गया चलिए आगे बात करते है नेशनल ने सेलिबेट किया डेट सुई बर्थ अनवेसरी शिरिया अनुबेंदो की दोस्तों शिरिया अनुबेंदो बहुत ही फेमस करेंगे उडिसा गवर्मेंट ने मुए क्या है नाई ओटी के साथ में ताकि कोस्ट लाइन को प्रोटेट कर सका है नाई ओटी क्या है नैशनल इंस्टिट्ट फॉर ऑफ ओशन टेक्नोलोजी उनके साथ में दोस्तों क्या है इसका एड़कॉर्टर है चिन नहीं के अंदर इंदों ने इनके साथ में मिलकर काम कर रहे हैं इंडिया दूस्तों सप्लाय दो बीस पर्सन इतनौल जो मिलाकर पेट्रोल की पेट्रोल के अंदर ब्लैंड करके जो सप्लाय है ना वह अप्रेल दोजा तीस से स्टार्ट कर देंगे तो अभी आपका जो पेट्रोल होगा प थोड़ी बचावा तजोकी हो जाएगी ठीक है चलिए वो कैमनिस की बात करें हाप का मतलब होता है किसी भी चीज़ को रिपिटेटली मेंशन करना इसके अलावा हून का मतलब होता है किसी चीज़ को शार्प करना इंटेंस करना एक्जॉर्बिरेंग का मतलब होता है जब आप excessively कोई काम करते हो हैना बहुत जादा आप बहुत जादा किसी भी चीज़ को अगर आप लेके जाते हो तो इसको कहते हैं हुट्रेजिस कहते है है हुट्विंग का मतलब है mislead करना किसी को भी और परलॉन का मतलब है steal करना loot काना to property to take the property of another जादर किसी चीज़ की property को ले लेना तो यह था आज का आपका important session fun fact की बारें बात करें तो शायद आपको पता होगा कि टाइगर की टंग होती है वो इतनी जादा strong होती है कि वो दिवार के उपर से paint है जो कि अटा सकती है और आपकी body के उपर से skin भी जो है वो अटा सकती है व download कर लीजेगा और अपना जो भी एक्जाइम में हो सेलेट करिए आप आपका ग्रूप पर जाएए और आप यहां पर बाइनाव पर जाके जो है सेलेट कर सकते हैं और रैफल को लगा सकते है आरके 25 लगाते हैं आपको 25% off है जो कि आपको टेस्स में मिल जाएगा ठीक और आप इसको जॉइन कर सकते हैं आज का अपना पहला सवाल है जो कि ड्रॉट को लेकर यह सूखे को लेकर है बता दीजीगा क्या सही है नेक्स्ट है रिलीजियन कंवर्जन को लेकर एक्चुली में रिलीजियन कंवर्जन बिल है जो कि अभी माचल परदेश के द्वारा एब सब्क्राइब नेड violent की लगे सब्सकर सकते सब्सक्राइब κα्ना हो यह समय भी जादा जादा आभी में पर प्ता होना चैचिये यह था आज का इंप्मोर्टन पॉnel हों और यह यह ब्टो परदो देक लेकर नहीं कर दीजेगा, आज के लिए इतना है, thank you everyone, goodbye and have a nice day.